Hello everyone, welcome to our YouTube channel jklatestinfo। तो यहाँ पर हम बात करेंगे आज एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक हम आपके लिए लेकर आए हैं। टॉपिक का नाम आपको समझ आ गया होगा थंबनेल से ही। हम पीएच स्केल की यहाँ पर बात करने वाले हैं। पीएच हम डिस्कस करेंगे, कुछ कॉमन सब्सटेंसेस बोलो या कुछ लिक्विड्स बोलो, उनका पीएच हम आज की वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। और आपके जनरली मैक्सिमम एग्जाम में ऐसे पीएच से क्वेश्चन देखने को मिलता ही है, तो आपके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये बात ध्यान में रख लो। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करते हैं पीएच की, तो पीएच का मतलब क्या होता है? अगर फुल फॉर्म की बात करी जाए तो पीएच की फुल फॉर्म क्या रहती है? पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। इसे पावर ऑफ हाइड्रोजन भी कहा जाता है, बट एग्जैक्ट जो फुल फॉर्म रहती है वो है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। यहाँ से आपको पता लगता है, पीएच स्केल से क्या पता लगता है कि कोई भी चीज़ जो बेसिक है, एसिडिक है, वो न्यूट्रल है। अगर यहाँ पे मैं बात करूँ पीएच की जो वैल्यू है, अगर वो मान के चलो सेवन आ जाती है, एक रीडिंग है मेरे पास one two three four five six करते करते, अगर जो पीएच स्केल में वैल्यू आपकी वो सेवन के बराबर आती है, अगर ऐसा होगा तो हम बोलेंगे वो जो बेसिक जो भी सब्सटेंस वगैरह वो कैसा है, वो न्यूट्रल है। अगर पीएच की वैल्यू सेवन से कम आती है, जैसे मान के चलो स्केल में जो रीडिंग आ गई वो वन की आ गई, टू की आ गई, थ्री की, फोर की, फाइव की, सिक्स की, सिक्स पॉइंट फाइव, इस तरह से कुछ भी रहने वाला, अगर सेवन से कम रीडिंग आती है, हम बोलेंगे वो जो भी चीज़ थी वो क्या हो जाएगी, एसिडिक हो जाएगी। और अगर पीएच की वैल्यू जो है सेवन से ज़्यादा रहती है, हम क्या बोलेंगे वो जो भी चीज़ आपके सामने है, सब्सटेंस है, एक्वा सोल्यूशन है, वो क्या हो जाएगा, वो बेसिक हो जाएगा। सेवन से कम वैल्यू है तो एसिडिक, सेवन से ज़्यादा है तो बेसिक, अगर सेवन रहा तो वो रहता है न्यूट्रल। अब हम चलते हैं आगे की तरफ बढ़ते हैं, डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें कुछ कॉमन लिक्विड्स के पीएच की बात करें, सबसे पहले अगर हम बात करें हाइड्रोक्लोरिक एसिड की, तो एच सी एल की बात करें, इसका जो रहता है अगर पीएच की बात करें वो ज़ीरो रहता है। एच सी एल आपको पता है स्ट्रॉन्ग एसिड है, अगर इसके पीएच की बात करें कितना रहता है, ज़ीरो, मतलब ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड है। आगे चलते हैं लेमन जूस की बात करें, लेमन जूस का जो रहता है पीएच जो रहता है वो टू पॉइंट फाइव रहता है। ये सभी के सभी आपको याद करने, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फिफ्टीन प्लस है मैं आपके लिए वही लेकर आया हूँ, ट्वेंटी से कम है, फिफ्टीन से ज़्यादा है, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी के सभी आपको याद करने हैं। आगे बढ़ते हैं, ब्लड की बात करें, ह्यूमन ब्लड की बात करें, ह्यूमन ब्लड का पीएच कितना रहता है, सेवन पॉइंट फोर, यानी कि सेवन से ज़्यादा है ना, थोड़ा सा बेसिक है, तो सेवन पॉइंट फोर क्या होगा, मतलब बेसिक की हम बात करते हैं, सेवन से का मतलब तो एसिडिक था, तो ह्यूमन ब्लड का पीएच कितना रहता है, सेवन पॉइंट फोर रहता है। आगे चलते हैं, टीयर्स मतलब आंसुओं की बात करें, उसका पीएच भी कितना रहता है, सेवन पॉइंट फोर, ब्लड का पीएच भी सेवन पॉइंट फोर है, और टीयर्स की बात करें उनका पीएच भी यहाँ पे सेवन पॉइंट फोर रहता है। आगे चलते हैं, प्योर वाटर की बात करें तो प्योर वाटर का पीएच कितना रहता है, प्योर वाटर जो है उसका पीएच सेवन पॉइंट ज़ीरो, मतलब कि वो न्यूट्रल रहता है। और अगर हम सी वाटर की बात करें तो सी वाटर का पीएच कितना हो जाता है, सी वाटर का जो पीएच है वो एट पॉइंट फाइव रहता है, यानी कि बेसिक रहता है। इतना आपको समझ आ रहा है, क्लियर हो रहा है, सबका सब आपको याद करना पड़ेगा। और इनके नोट्स वगैरह चाहिए आपको तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक पे जैसे क्लिक करोगे सब कुछ आपके सामने ओपन हो जाएगा। वो लिंक हम टेलीग्राम पे भी शेयर कर देंगे, Instagram, फेसबुक पेज, सब कुछ jklatestinfo के नाम से वहाँ पर भी शेयर हो जाएगा, वहाँ पर जाके भी डाउनलोड कर सकते हो।
आगे बढ़ते हैं, सी वाटर हो गया। देखो पहले हमने प्योर वाटर करा 7.0, सी वाटर की बात करें 8.5। अब यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, जैसे मैं यहाँ पे 8.5 लिख रहा हूँ, कभी-कभी 8.4 दिया होगा, 8.3 दिया होगा, तो इसके नियरेस्ट जो भी वैल्यू होगी ना वो आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, रेन वाटर की बात करें, रेन वाटर का जो पीएच है वो वेरी करता है 5 से लेकर 5.5 तक। क्लियर हो गया। रेन वाटर का पीएच भी थोड़ा सा एसिडिक होता है ना रेन वाटर यहाँ पे, तो इसे एसिडिक बनाया हुआ है यहाँ पर। लाइम वाटर की बात करें 12.4 इसका पीएच रहता है। टूथपेस्ट की बात करें, जो हमारी टूथपेस्ट रहता है उसका कितना रहता है, उसका 9.0 रहता है। जो हमारी टूथपेस्ट वगैरह रहती है उसका पीएच कितना रहता है, उसका पीएच जो 9.0 रहता है। जो हम जो हमारे दांत वगैरह टूटना स्टार्ट होते हैं उसका रीज़न क्या होता है, जो अगर पीएच जो है वो 5.5 से कम हो जाएगा दांत वगैरह टूटना स्टार्ट हो जाते हैं। तो उसको मेंटेन करने के लिए, बेसिसिटी मेंटेन करने के लिए टूथपेस्ट जो बेसिक बनाई जाती है ताकि इसके इफेक्ट को काउंटर किया जा सके। सिंपल याद रखना, टूथपेस्ट का जो पीएच रहता है वो 9.0 रहता है। आगे चलते सलाइवा की बात करें, सलाइवा का पीएच कितना रहता है, सलाइवा का जो पीएच है वो 6.5 रहता है। क्लियर होगा, थोड़ा सा एसिडिक रहता है ये भी। आपको बताना चाहूँगा current affairs वगैरह, जनरल अवेयरनेस की बात करूँगा, आपको हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट मिलेगी जनरल अवेयरनेस के नाम पे, आपने उस प्लेलिस्ट में जाना है, जैसे जाओगे आपको कई सारी वीडियोस देखने को मिलेंगी। एक तो थाउजेंड प्लस क्वेश्चन सीरीज चलती है, वो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही है, बट जनरल अवेयरनेस से कई सारे और भी टॉपिक है जो वहाँ पर ऐड करेंगे, तो एक बार जाके वीडियो ज़रूर देखना। सलाइवा के बाद आगे बात करते हैं मिल्क की बात करते हैं, तो मिल्क का पीएच कितना रहता है, मिल्क का जो पीएच है वो 6.5 रहता है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मिल्क हो गया सिंपल 6.5। अगर हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया पूछें, ये भी एग्जाम में आता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया पूछा जाएगा तो उसका पीएच जो है वो 10.5 रहता है। आगे बढ़ते हैं, बेकिंग सोडा के पीएच की बात करें तो बेकिंग सोडा का पीएच कितना रहता है, बेकिंग सोडा का पीएच जो है वो 8.3 रहता है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, जो बैटरी का एसिड होता है उसका पीएच कितना रहता है, बैटरी का एसिड की बात करें पीएच 1.0 रहता है। आगे चलते हैं कॉफ़ी की बात करें, कॉफ़ी का पीएच कितना रहता है, कॉफ़ी का पीएच जो है वो 5.0 रहता है। आगे बढ़ते हैं यूरिन की बात करें, अब देखो यूरिन में कन्फ्यूजन रहता है, कहीं पे 7 लिखा होता है, कहीं पे 7.4 लिखा होता है, बट ये वेरी करता है 4.6 से लेकर 8 तक, इसके बीच में वेरी करता है। तो यूरिन का पीएच क्या रहता है, 4.8 लिखा होगा कहीं पे, 7.4 लिखा होगा, इसके आसपास जो भी होगा ना वो करेक्ट हो जाएगा, इस रेंज में जो है वेरी करता है यूरिन का पीएच। विनेगर की बात करें, विनेगर का पीएच कितना रहता है, विनेगर का पीएच जो है 3.0 रहता है। टोमेटो की बात करें, टोमेटो का पीएच कितना रहता है, टोमेटो का पीएच जो है 4.5 रहता है। क्लियर हो गया। बाकी ये सब कुछ थैंक्स फॉर विजिटिंग। आगे अगर हम बात करें Instagram, यूट्यूब, फेसबुक पे सभी Jklatestinfo के नाम से आप ज्वाइन करना चाहते हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो। और अभी तक किसी ने मॉक टेस्ट वगैरह नहीं दिए हैं तो आपको हमारी ऑफिशियल website jklatestinfo.com पे मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके मॉक टेस्ट दे सकते हो। और इसी के साथ साथ अगर आपको website, website का समझ नहीं आता, आपने यूट्यूब में जाना है, प्लेलिस्ट का सेक्शन मिलेगा टेस्ट सीरीज़ वाला, वहाँ पर जाना है, वहाँ पर जाके भी टेस्ट वगैरह दे सकते हो। बाकी किसी भी तरह का डाउट होगा या आपको लगता है कि मैं कोई पीएच स्किप कर चुका हूँ जो कि इंपॉर्टेंट था, वो अपने वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। थैंक यू, जय हिंद।